तृतीय श्रेणी अध्यापक सीधी भर्ती लेवल टू अतिरिक्त के अभ्यर्थी यहाँ पे मौजूद हैं। लगातार जो विधानसभा में तमाम मंत्री और एमएलए पहुँच रहे हैं, उनको अपनी भर्तियों को वापस शुरू करवाने और नियुक्तियों प्रदान करने के बाबत में यहाँ पे विधानसभा के सामने अभ्यर्थी मौजूद हैं। हम उन अभ्यर्थियों से बात कर लेते हैं। सर, क्या पूरा मामला है, कौन सी भर्ती के लिए आप यहाँ पहुँचे हैं?
सर जी, हमारा सारा मामला अध्यापक जो थर्ड ग्रेड सीधी भर्ती 2022, जिसमें एडिशनल डिग्रीधारी जो एडिशनल या अतिरिक्त विषय से जो स्नातकधारी लोग हैं, हम लोगों के लिए पूरी तरह से सरकार ने हमारी नियुक्तियों पर प्रोविजनल हमें करके रोक दिया है, जबकि हमारे हमारे को 2016 और 18 में जिस भी प्रकरण में, इसी सेम प्रकरण में बच्चों को नियुक्तियाँ दी गई हैं, लेकिन 2022 में जबकि पहले के तुलना करें हम सोलह अठारह की भर्तियों से, तो हमारे इस बार बहुत फेयर कॉम्पिटिशन हुआ है। हमें सीधा रीट के आधार पर नहीं लिया गया है, बल्कि रीट के बाद हम लोगों ने अपने अपने सब्जेक्ट में सेम पेपर को पूरी तरह से एक विषय विशेषज्ञ के द्वारा पूरा पेपर हमारे को मिला है और उस पेपर को हम फाइट करके सीधी भर्ती में हमने अपना सिक्योर किया है, बहुत अच्छी पोजीशन पे रैंक को। लेकिन एडिशनल के प्रकरण को 16-18 से जो देखा जाए तो पूरी जो मामला था ये फर्जी डिग्री प्रकरण का मामला था, जिसमें हम लोग सारे सरकारी विश्वविद्यालयों से पूरी तरह से वैलिड डिग्री को लेने के बावजूद भी अगर प्रोविजनल कर दिए गए हैं, जबकि आज भी सारी सरकारी यूनिवर्सिटी, राजस्थान विश्वविद्यालय, उनके एविडेंस में एडिशनल डिग्रीधारियों को पूरी तरह से पात्र माना जाता है। ये डिग्री आज भी सारे यूनिवर्सिटी के फॉर्म्स एडिशनल के थ्रू भरवाए जा रहे हैं। हमारा सरकार से, नए शिक्षा मंत्री जी से यही अनुरोध है, अगर हमारी डिग्री में किसी भी तरीके से आपको खोट या खामी नजर आती है, ये कोई फर्जी डिग्री है, तो आप हमें जेल में डाल दीजिए, लेकिन जो सरकारी विश्वविद्यालयों से करे हुए बच्चे हैं, एडिशनल डिग्रीधारी अतिरिक्त विषय से जो स्नातक हैं, वो पूरी तरह से अपनी उम्मीदवारी को दो दो बार साबित कर चुके हैं। अब उस भर्ती में आप उनको अगर बाहर करते हैं तो ये पूरी तरह से हम लोगों के के साथ बहुत बुरा अन्याय होगा। और हमारी नई सरकार से, भजनलाल जी से, नए सीएम साहब से यही उम्मीद है कि हमारे मैटर को कांग्रेस सरकार ने पूरी तरह से हमें इस मामले में प्रताड़ित किया, मानसिक रूप से हमें परेशान किया, तो हमें नए सरकार से जिन मुद्दों पर लेकर आप लोग आ, हमने पूरी तरह से आ, आप लोगों को वोट दिया है और अब हमें आपसे पूरी उम्मीद है कि हमारे मुद्दों पर आप सुनेंगे और हमें जल्द से जल्द नियुक्तियाँ प्रदान करेंगे।
देखिए, नियुक्ति लेने के लिए इन्होंने bhajanlal sharma की सरकार जो डबल इंजन की, उनसे गुहार लगाई है, क्योंकि उन्होंने कांग्रेस रा, सरकार है उस पर साफ साफ आरोप लगाया है कि उन्होंने जो गुमराह करके प्रताड़ित करने का काम किया है वो शायद इस रामराज की सरकार में नहीं होगा। देखिए, तमाम जो अभ्यर्थी यहाँ बैठे हैं, मेरे साथ एक पीड़िता है जो अभ्यर्थी है। मैडम, क्या पूरा मामला है, यहाँ पे खड़े हैं आप, क्यों खड़े हैं?
जी सर, हम पाँच साल से तैयारी कर रहे थे ना, तो कभी पेपर रद्द हो जाते हैं, कभी मतलब फर्जीवाड़ा हो जाता है, कभी क्या हो जाता है। इस बार हमारा सिलेक्शन हुआ है सर, और हमने दो पेपर क्लियर किए हैं, प्री और मेन, उसके बावजूद भी हमारी ज्वाइनिंग रोक दी गई है सर। तो हम हमारे नेताओं के पास आए हैं अपनी गुहार लेकर, हमें पूरा भी यकीन है वो हमारा साथ देंगे और हमें ज्वाइनिंग दिलाएंगे, और मुझे इस गवर्नमेंट से पूरी उम्मीद है।
कांग्रेस राज में आपको गुमराह करने की आप बात कही है आपके एक साथी अभ्यर्थी ने, क्या आप किस प्रकार का पूरा मामला रहा है बताएं तो।
मतलब सर
आपके एक अभ्यर्थी साथी ने कहा है कि कांग्रेस सरकार ने हमको प्रताड़ित किया है, गुमराह किया है।
हाँ सर, सर उन्होंने हमें मतलब ये मतलब हक दिया कि हम एग्ज़ाम दें, है ना, और सब कुछ किया हमने, कोई इश्यू नहीं था सर अभी तक, मतलब ज्वाइनिंग देते हैं, है ना, तो हमारे साथ ऐसा भेदभाव क्यों सर? हमने दो पेपर क्लियर किए, उसके बावजूद भी हमारे साथ भेदभाव हो रहा है।
ठीक है मैडम, आप क्या कहना चाहेंगी?
हाँ।
मैं ये कहना चाहती हूँ, जब 2016 और 18 में इनको ज्वाइनिंग दे दी स्टाम्प पेपर के जरिए, तो हमें भी देनी चाहिए ना, हमें क्यों रोक दिया गया? अब हमें यही हर रोक के बैठे हैं कि सुप्रीम कोर्ट का जब तक ऑर्डर नहीं आएगा जब तक हम यही, अब जब आगे दिए ज्वाइनिंग तो हमें अब हमें भी अब ज्वाइनिंग देनी चाहिए इनको।
मामला जब अगर सुप्रीम कोर्ट में लंबित है तो
नहीं है सर, लंबित नहीं, हमारे फेवर में एसएलपी लगी हुई है सर। हमारा आज के तारीख में किसी भी न्यायालय में कोई भी कहीं से भी हमारे अगेंस्ट कोई भी ऑर्डर नहीं है, बल्कि हमारे फेवर में गवर्नमेंट खुद 16 और 18 भर्ती में एडिशनल डिग्रीधारियों के पक्ष में एसएलपी आज सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है और उस एसएलपी का निर्णय अगर 10 साल तक नहीं आता है तो हम जो आज सेलेक्टेड बच्चे हैं तो क्या हम 10 साल का इंतजार करें जब तक हम ओवरेज हो जाएंगे? जिस तरह से पूर्व में 16-18 में इसी सेम प्रकरण में न्यायालय के अधीन शपथ पत्र के आधार पर बच्चों को नियुक्तियाँ दी गई हैं, तो हमारी इस नई सरकार से सिर्फ इतनी ही सी गुहार है कि उसी सेम तरीके से हमें भी एसएलपी के अंतिम निर्णय के अधीन शपथ पत्र के आधार पर नियुक्तियां दे दी जाएं, क्योंकि जब तक अगर हमें नियुक्तियां, अगर वैसे भी ये सीटें खाली रहेंगी, विद्यालयों में अध्यापकों के जो पद हैं वो भर नहीं पाएंगे, क्योंकि हमारी सीटें सरकार ने पूरी तरह से रिजर्व कर दी गई हैं। तो इससे अच्छा है कि सुप्रीम कोर्ट के फाइनल जो आउटकम्स आएगा, जो भी डिसीजन आएगा, उसके अधीन हमें प्रोविजनली अपॉइंटमेंट जल्द से जल्द दिया जाए।
देखिए, लगातार मांग की है जो नियमानुसार इन्होंने भर्ती जो है नियुक्ति है उनकी मांग की है कि जो भी नियम लागू होते हैं उन नियमों के आधार पर उनको भर्ती भर्ती किया जाए, नियुक्ति प्रदान की जाए। एक अभ्यर्थी हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे बात करें। सर, कहाँ से पहुँचे हैं, क्या क्या नाम आपका,
अकरम खान चूरू से हूँ सर।
क्या पूरा मामला है, क्यों पहुँचे?
ये 2022 की भर्ती का मामला है, एडिशनल धारी है सर। और मांग यही है सरकार से कि जो 2016 और 18 में शपथ पत्र के आधार पर नियुक्ति दी गई है, वैसे ही हमें भी नियुक्ति दी जाए। कांग्रेस सरकार ने जो हमारे साथ छलावा किया है, हमें आशा है इस सरकार से उम्मीद है कि वो छलावा अब नहीं होगा।
ठीक है, उम्मीद बना के आप यहाँ पहुँचे हैं, अगर भाई देखो आपकी उम्मीदों के पर पानी फिरता है तो क्या रणनीति रहने वाली है?
अगर हमारी उम्मीद पे पानी फिरता है तो हमारे जो लीडर हैं उसके मार्गदर्शन में और हमारे जो विधायक हैं, मंत्री जी हैं, जैसे मनोज न्यांगली, राजेंद्र राठौड़, इनके मार्गदर्शन में सरकार के खिलाफ बैठेंगे और वो हमारा पूर्ण समर्थन करेंगे।
युवा लगातार आंदोलनरत है, अब यहाँ पर भी आंदोलन की बात कह दी है। सेकंड जो सेकंड लेवल की जो एग्ज़ाम थी हुई थी उसकी भर्ती जो अभी नियुक्ति के लिए जो यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं अभ्यर्थी, एक हमारे साथ अभ्यर्थी, क्या नाम है आपका?
सर मेरा विजयलाल बाकोलिया नाम है और आज हमारा विधानसभा सत्र शुरू हुआ है नई सरकार के साथ, तो हमें बड़ी खुशी की बात है कि भाजपा के शासन में हमारे साथ जो पूर्ववर्ती कांग्रेस सरकार के करप्ट कर्मचारियों ने हमारे साथ जो भेदभाव किए, उनकी गलत नीतियों के कारण हम पात्र होते हुए भी आज इस रोड पे भटक रहे हैं। इसका कारण वो पूर्ववर्ती सरकार रही है, जिसे अब जो नई सरकार आई है उनसे हमारी पूरी उम्मीद है और वो हमारी इस उम्मीद को पूरा करेगी कि जैसे उन्होंने पूर्व में 2016 और 18 में नियुक्तियां दिलाई थी हमें एडिशनल धारियों को, उसी प्रकार से इस बार भी हमें नियुक्तियां वो दिलवाएगी। राजेंद्र जी राठौड़ साहब से हम सुबह मिले थे और उन्होंने हमें आश्वस्त किया है कि आप ज़रूर इस चीज़ में कामयाब हो, क्योंकि आप बिल्कुल पूर्ण पात्र हो। आप इस बार दो दो एग्ज़ाम दे के आए हो, एक विषय विशेष का पेपर आप अलग से दिए हो और आप में वो योग्यता है, इस वजह से आप हज़ारों लाखों की तादाद विद्यार्थियों से अलग होकर मुख्य सूची में शामिल हुए हो। इस वजह से बस हमारी नई भाजपा सरकार से ये उम्मीद पूरी खरी उतरने पे हमारा आपको जो भी हमारी पात्रता है वो आप चेक करवा लीजिए। हम कहीं भी गलत नहीं है। जैसे भी आपने 2016 और 18 में स्टाम्प पेपर लेकर नियुक्तियां दी, उसी रास्ते से हमें भी नियुक्तियां दे दीजिए। और यही हमारा अंतिम विजन है कि हमको नियुक्ति जल्दी से जल्द भाजपा सरकार हमें नियुक्ति देकर हमारे साथ जो कुठाराघात हुआ है कांग्रेस सरकार में, उसे हमारे घावों को भर दिया जाए और हमारे जो कई युवा साथी है जो अवरेज होने वाले हैं उनको भी समय पे नियुक्ति मिल जाए। और बस यही हमारी अंतिम इच्छा है कि भाजपा सरकार हमारे साथ अच्छा करेगी।
बीजेपी सरकार द्वारा लगातार ये उम्मीद की जा रही है कि कहीं ना कहीं जो अभ्यर्थी हैं, हाई कोर्ट ने भी आदेश दे दिए हैं, बावजूद इसके सरकार जो है इनकी नियुक्तियों पर कोई विचार विमर्श नहीं करी है। अब तमाम जो अभ्यर्थी है वो अभ्यर्थी लगातार मांग कर रहे हैं, विधानसभा के सामने खड़े हैं। जैसे ही कोई मंत्री और नेता निकलेंगे तो उनसे अभी वार्तालाप करके अपनी बात वहाँ तक पहुँचाने की कोशिश की जाएगी। सहयोगी संजय शर्मा के साथ संदीप अग्रवाल, the Nagari media, Jaipur.